बात करने वाले BDM वर्सेस NMC के बीच होने वाले आज के दूसरे आसाम टी ट्वेंटी मैच के बारे में। हर एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा, जिसके बाद आप इजीली इस मैच में जीएल में पैसे लगा सकते हो। यानी कि अगर आप ग्रैंड लीग में पैसे लगा रहे हो, अगर आप लाखों लोगों के बीच में खेल रहे हो, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। दो से तीन मैं आपको रिस्की प्लेयर्स के बारे में बताऊंगा जो कि आपको इस मैच में जीएल में विन कराने में मदद कर पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो। आखिरी की जो मैंने आपको नौ मैचेस कवर करके दिए हुए अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर, उसमें से मैंने आठ मैचेस आपको अल्ट्रा क्लीन कराया हुआ है, यानी कि हमारा समय भी काफी ज्यादा शानदार चल रहा है। आज की इस वीडियो के अंदर एक बार फिर से आपको पूरा पूरा एनालिसिस शेयर करूंगा। बस आपको एक ही काम करना है, ये जो मैंने आपको वीडियो में एक टीम बनाया हुआ है, ये हमारे एनालिसिस बेस्ड की टीम होगी। मान लो वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो या फिर लाइन अप आने का मुझे कोई भी चेंज करना होगा, जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। इसी तरीके से जो भी मैच मैं कवर कर रहा हूँ उसकी फाइनल टीम आखिरी के पांच मिनट में अपने टेलीग्राम चैनल को आपको स्क्रीनशॉट के जरिए भेज दूंगा, जिसका लिंक जहां से आप अभी कभी फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। इसी वीडियो को, जिस भी आप वीडियो को देख रहे हो आसाम टी ट्वेंटी, उसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। जैसे ही कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाओगे, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, ये जो मैच है दोनों ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगा बीडीएम की टीम किसी भी दूसरी टीम से बिल्कुल भी बराबरी लायक नहीं है, चाहे वो इस सीजन का हो या इससे पहले वाला सीजन का हो या उससे पहले वाले सीजन का हो। BDM T M T M C Tezpur की जो टीम है ना, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है हमेशा से, तो इसके प्लेयर्स को आपको पूरा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करना है। ये जो मैच होगा एक बार फिर से सिल, सिलचार के स्टेडियम के ऊपर होगा। यहाँ पर ज़्यादातर मैचेस में लो स्कोरिंग गेम होते हैं, 120 से 130 के बीच का आपको स्कोर देखने को मिलेगा, यानी कि कहीं ना कहीं आपको बॉलर्स को लेकर के चलने की कोशिश करना है। सबसे पहले मैं आपको कहूँगा राजा खुद्दीन अहमद, जो कि इस समय बीडीएम की टीम से कप्तानी भी कर रहा है, बल्लेबाजी में भी आपको पांचवें नंबर पर आ जा रहा है, बॉलिंग से भी आपको चार ओवर पूरा कर रहा है। आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के लिए फैंटेसी में नंबर वन चॉइस रहेगा, चाहे वो आप स्मॉल लीग में पैसे लगा रहे हो या फिर जीएल में क्यों ना पैसे लगा रहे हो। उसके बाद यहाँ से कुणाल शर्मा, जो कि NMC की टीम की ओर से कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में आपको पांचवें नंबर पे आ रहा है, बॉलिंग से ये भी आपको तीन से चार ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है। ये भी जबरदस्त प्लेयर है, काफ़ी ताबड़तोड़ प्लेयर है, लेकर के आपको जरूर चलना है। तीसरा अच्छा प्लेयर है जिसका नाम है एस झा। अगर मैं सुमानता झा की बात करूं, बल्लेबाजी में भी आपको तीसरे नंबर पे आ जाएगा, बॉलिंग से भी आपको चार ओवर के करीब पूरा करके देगा। पहले मैच इसको तीन ओवर बॉलिंग करके इसको तीन विकेट भी मिले थे। दूसरे मैच में बल्लेबाजी में थोड़े से रन बना करके दिया हुआ है, बॉलिंग भी करके दिया हुआ है, बॉलर भी काफ़ी शानदार है, लेकर के ज़रूर चलने वाला हूँ। अब इसके अलावा मैं आपको एक रिस्की प्लेयर के बारे में कहूँगा, आपको एक काम करके चला कि दीपू गोगई और एस विकास भारद्वाज, ये दोनों में से कोई एक ऐसा प्लेयर ज़रूर होगा जो कि 50 या फिर 70 के करीब पॉइंट्स दिला करके जाने वाला है और आपके ड्रीम टीम में देखने को मिलने वाला है। और आपको जीएल में इसके ऊपर रोटेशन करके चलना जरूर चाहिए अगर आप फैंटेसी में पैसे लगाने की सोच रहे हो।
और स्मॉल लीग में भी अगर खेल रहे हो तो ये दोनों में से किसी एक प्लेयर के पास मिनिमम रिस्क लेकर के जरूर चलना। दीपू गोगई जो कि बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आएगा, कई बार आपको एक एक ओवर दो दो ओवर बॉलिंग करके दे सकता है। एस विकास भारद्वाज की बात करो, बल्लेबाजी में तीसरे पे आएगा, पहले मैच बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस करके दिया हुआ है और दूसरे मैच में बल्लेबाजी से रन बना करके दिया हुआ। पहले मैच में देखोगे इसने दो ओवर बॉलिंग किया, बल्लेबाजी से थोड़ा सा फ्लॉप किया। वहीं दूसरे मैच में आप देखोगे बॉलिंग से थोड़ा सा फ्लॉप गया, दो ओवर बॉलिंग किया, लेकिन बल्लेबाजी में थोड़े से रन बना करके दिया हुआ, यानी कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ का मिला करके एस विकास भारद्वाज आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके जरूर दे सकता है। प्लेयर काफ़ी शानदार है। के साइकिया को लेकर के चलूंगा क्योंकि यहाँ पे लो स्कोरिंग गेम हो रहा है, यानी कि आपको बॉलर्स को फोकस करना है, यानी कि के साइकिया आपके लिए एक अच्छा पिक रहने वाला है, क्योंकि के साइकिया जो बॉलर है आपको दो से तीन ओवर, कई बार चार ओवर बॉलिंग भी करके देगा, लेकिन चार ओवर बॉलिंग करने के चांसेस बहुत कम है। दो से तीन ओवर बॉलिंग ही ज़्यादातर करके देगा, क्योंकि दोनों ही टीमें पांच बॉलर्स का नहीं, दोनों ही टीमें छः छः या फिर सात सात बॉलर्स का यूज़ कर रहे हैं। ज़्यादातर बार छः छः बॉलर्स का यूज़ किया जा रहा है। एच यहाँ से ज्योति देखा की बात करें, कोई बहुत बड़ा रिकॉर्ड भी नहीं है और कोई बहुत ज़्यादा बड़ा प्लेयर भी नहीं है। पहले मैच में भी आप देखोगे इसने एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया हुआ है, दूसरे मैच में भी सेम वही है कि इसने बॉलिंग किया नहीं है। तो मैं फिलहाल के लिए इसको लेकर के नहीं चलूँगा। सेम वही चीज़ मैं आपके लिए यहाँ से राहुल रोहित बसफोरे के लिए भी कहूँगा, ये दोनों में से किसी ने भी एक भी मैच अभी तक बॉलिंग नहीं कर रखा। अगर आपको लग रहा है कि ये दोनों में से कोई बॉलिंग करने वाला है तभी आप लेकर के चलना, बाकी बल्लेबाजों के हिसाब से बिल्कुल भी लेकर के मत चलना। बॉलिंग ऑप्शन है सबसे नंबर वन चॉइस रहेगा आर राहत हुसैन, जो कि NMC की टीम का सबसे मेन बॉलर है। चार ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, विकेट देगा बॉलर, आपके लिए स्मॉल लीग जीएल सभी जगह के लिए सबसे सही चॉइस रहेगा, बॉलिंग ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ से जोहेन दास को लेकर के चलूंगा, जुगेन दास जो कि आपको बॉलिंग से चार ओवर पूरा करेगा। बीडीएम टीएमसी की टीम का सब, सबसे मेन बॉलर्स में से एक है। अब मेन बॉलर हो ना हो, नया बॉलर है, यंग बॉलर है, लेकिन जो दो मैचेस के लिए दोनों मैचेस में ही अच्छी बॉलिंग करके दिया हुआ है। अब बल्लेबाजी में भी सेवन नंबर पे आ जाएगा, कई बार आपको दस पंद्रह रन भी बना करके दे सकता है। तो प्लेयर काफ़ी शानदार, आपको लेकर के जरूर चलना चाहिए। मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, अगर आप फैंटेसी में पैसे लगाने की सोच रहे हो तो आपको एक काम करके चलना है कि रिस्क लेकर के चलना। अगर आप रिस्क नहीं लेना जान रहे हो तो फिर आप पैसे नहीं कमा सकते। रिस्क लेना सीखो, रिस्क लोगे तो आप आसानी से कोई भी मैच जीत सकते हो, जहाँ पे कोई जीत रहा हो या ना जीत रहा हो। आपको प्लेयर्स को लेकर के चलना है, परसेंटेज के आधार को लेकर के नहीं चलना है, क्योंकि रवि छेत्री हो गया चाहे वो बी बोरा हो गया, दोनों ने किसी भी मैच में दो ओवर बॉलिंग भी अभी तक नहीं फेंका है। मानता हूँ कि पाँच छः ओवर का मैच हुआ है, बीस ओवर का मैच हुआ भी है, तो इनके बॉलर्स को सिर्फ बारह चौदह ओवर बॉलिंग मिला हुआ है, लेकिन फिर भी सिर्फ एक एक ओवर बॉलिंग करके दे रहे हैं। यानी कि चांसेस ये है कि दोनों में से कोई एक तो फ्लॉप एक बार फिर से हो सकता है, दोनों से कोई एक ऐसा हो सकता है जिसको एक ही ओवर बॉलिंग मिले, या फिर हो सकता है कि तीन चार ओवर बॉलिंग मिलने के बाद भी वो एक ओवर बराबर काम करके भी ना दे पाए, जैसे कि बी बोरा ने आखिरी मैच से एक ही ओवर बॉलिंग करके दो दो विकेट लिए हुए हैं, क्योंकि मैच जो है सिर्फ पाँच या फिर छः ओवर का बचा हुआ था। उससे पहले यहाँ पर भी आप देखोगे बी बोरा ने सिर्फ और सिर्फ एक ही ओवर बॉलिंग कर रखा है। हालांकि ये मैच काफ़ी लंबा था, फिर भी एक ही ओवर बॉलिंग किया। यहाँ पर भी इसने सिर्फ तीन बॉल बॉलिंग किया, यानी कि एक ही ओवर बॉलिंग किया है। सेम वही आर छेत्री का भी इसने कोई ज़्यादा मैच नहीं खेला, दो ही मैच खेला, दोनों मैचेस में इसने एक एक ओवर बॉलिंग किया हुआ। तो दोनों में से आप किसी एक को लेकर के चलना या फिर दोनों में से जो भी टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी उसके बॉलर को लेकर के चलना, क्योंकि पहले बॉलिंग करने वाली टीम बीस ओवर बॉलिंग जरूर करेगी, लेकिन सेकंड बॉलिंग करने वाली टीम हो सकता है कि वहाँ पे दस ही ओवर मैच खत्म हो, हो सकता है, बारिश आ जाए बीच में, कुछ भी चांस हो सकता है, या फिर मौका मिलने के बाद भी फ्लॉप हो जाए, तो बहुत सारे चांसेस है कि सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करने वाले बॉलर्स ज़्यादातर बार फ्लॉप हो जाते हैं। तो जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी, NMC की टीम पहले बॉलिंग करेगी बी बोरा को लूँगा, BDM की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो रवि छेत्री को लेकर के चलूंगा। दीपनाथ की बात करो, एक से दो ओवर बॉलिंग करके देगा, कई बार ये तीन ओवर बॉलिंग भी करके दे सकता है, लेकिन बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे आएगा और कोई बहुत अच्छा रिकॉर्ड भी नहीं है तो लेकर के नहीं चलूंगा। बल्लेबाजी ऑप्शन में आपको कहूँगा यहाँ से आपके लिए कोई भी इतना अच्छा प्लेयर नहीं रहेगा, आपको दी साहा बी हजारिका को लेकर के चलना। वीर रावत को आखिरी मैच प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया, अगर ये खेलेगा तो मैं लेकर के जरूर चलूंगा, क्योंकि वीर रावत अगर प्लेइंग इलेवन में रहेगा तो तीन ओवर के करीब बॉलिंग भी आपको करके देगा, बल्लेबाजी में भी फोर पे आ जाएगा, यानी कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज़ में काफ़ी कारगर प्लेयर है, लेकिन आखिरी मैच से प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया है। आगे बात करेंगे अपने बचे हुए प्लेयर्स को। उससे पहले मान लो वीडियो की टीम में मैं आपको जो भी टीम बना के दिखा रहा हूँ, इसमें मान लो कोई प्लेयर ना खेले या फिर लाइनअप आने का तो मुझे चेंज करना होगा, जो कि मैं हर बार करता हूँ। तो जैसे ही चेंज होगा, जैसे ही जो भी फाइनल टीम होगी वो लाइनअप आने के बाद मैं अपने स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहाँ पे फिफ्टी नाइन थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है। आपको सर्च मार के ज्वाइन नहीं हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल फेक चैनल पे ज्वाइन होने की गारंटी मेरी नहीं है। इसलिए आपको करना क्या है कि आपको हमारे Telegram Channel के ऊपर जिस भी आप वीडियो को देख रहे हो, जैसे कि आसाम की वीडियो को देख रहे हो, उसके डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर आपको हमारे Telegram Channel का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस ब्लू लिंक के आप क्लिक करके अभी के अभी हमारे Telegram Channel को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे Telegram Channel का लिंक देखने को मिल जाएगा, जहां पर ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी भी, आसान भी और एकदम फ्री भी रहने वाला है। दी साहब आपको कई बार एक ओवर बॉलिंग करके दे सकते हैं, दो ओवर भी कर सकते हैं, बल्लेबाजी में भी आपको रन्स बना करके दे सकते हैं। तीसरे नंबर पे आके बी हजारिका आपको हर बार रन्स बना करके दे सकते हैं, एज अ ओपनर आने वाला है, आपके लिए एक ज़रूरी प्लेयर रहेगा। यहाँ से ए तालुकदार को लेकर के चलूंगा, बल्लेबाजी में पांचवें नंबर पर आएगा, एज अ विकेट कीपर खेल रहा है, आपको कैचेस पकड़ के भी दे सकता है। अगर अगर आप जीएल में पैसा लगा रहे हो, अगर आप ग्रैंड लीग में पैसे लगा रहे हो तो राहुल अग्रवाल, इसको आपको अपनी दो से चार या फिर चार से पाँच जीएल की टीम में रोटेशन में यूज करके चलना, ये आपके लिए काफ़ी अच्छा प्लेयर रहेगा। और अग्रवाल को आपको अपनी जीएल की टीम में लेकर के चलना। वीर रावत अगर प्लेइंग इलेवन में रहेगा तो इसको लेकर के चलना है, लेकिन आखिरी मैच से खेला नहीं है। यहाँ से आपको लेकर के दीपू गोगई को लेकर के चलना है अपनी दो से चार जीएल की टीम में। यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है बी बोरा और यहाँ से दीनाथ को अपनी दो अभी बोरा को चार जीएल की टीम में लेकर के चल सकते हो। कैप वीसी में किसको बनाऊंगा, कैप लेकर के चलूंगा राजा कुद्दीन अहमद को। वीसी के ऊपर अपना रिस्क लूंगा, वीसी किसको बनाऊंगा उससे पहले देखो ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी वो लाइनअप आने के मैं स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा, जहां से आप अभी कभी फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। उसके अलावा आखिरी के दो सालों से मैं अपने पूरे पैसे जो इलेवन चैलेंजेस ऐप के ऊपर, स्पोर्टेसी ऐप के ऊपर और कुबेरा ऐप के ऊपर खेल रहा हूँ, अपने पैसे लगा रहा हूँ। रीज़न इसका यह है कि आपको जितने भी फैंटेसी के ऐप देखने को मिलेंगे सबसे ज़्यादा आपको लोअर फीस वाले इलेवन चैलेंजेस स्पोर्टेसी और कुबेरा पे देखने को मिलेगा। ये तीन ऐप का नाम है आपको इससे लेकर जो भी ऐप आपको अच्छा लगे आप उस पर खेल सकते हो, ऐसा कोई प्रेशर नहीं है, क्योंकि ये तीनों ऐप के ऊपर खेलोगे तो महीने के आप हज़ारों लाखों रुपये बचा पाओगे और हमारी टीम से जीतने के भी चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि यहाँ के यूट्यूबर्स को मैं टारगेट भी करता हूँ, जिससे कि भाई टीम के अलावा चले जैसे स्पोर्टेसी और कुबेरा ऐप के ऊपर स्पेशली जीतने के चांसेस और भी ज़्यादा रहते हैं। तीनों एप्लीकेशन का लिंक आपको हमारे Telegram Channel को मिल जाएगा, जहाँ अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप खेलना शुरू कर सकते हो। वीसी आपके लिए दो अच्छे ऑप्शन रहेगा, कुणाल शर्मा एक हो गया और दूसरा आपके लिए झा हो गया। ये दोनों में से किसी एक को एज अ वीसी लेकर के चलना है। जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी उसके बॉलर को मैं एज अ वीसी लेकर के चलने की कोशिश करने वाला हूँ। अभी मैं यहाँ से झा को लेकर के चल रहा हूँ। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं तो सब्सक्राइब करना आपके लिए ज़रूरी है, तो ज़्यादा सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाले वीडियोस का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए।